हिल्ले दोस्तों मैं स्वारों बलिक आप से भी का टोपिक स्टेड़ में स्वागत करता हूँ दोस्तों ALP Technician का 30 अगस्थ 1st सिप्ट का एक्जाम हो चुका है बहुत सारे कोशन्स मुझे मिल गए हैं तो वही सब कुछ हम डिसकस करने वाले इस वीडियो में तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखेगा अपने सभी दोस्तों के साथ में भी जरूर सेयर करिएगा और जो दोस्त अब तक चैनल के साथ में नहीं जुड़ा है तो नीचे रेड का लगा बटन दबा करके खुद भी जुड़ जाएए और अपने सभी दोस्तों को भी जुरूर बताएगा बैल आइकन को ओन रखेगा बैल आइकन ओन रहेगी तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचते रहेंगे मैत का दोसे तीन रीजिनिंग करनों से दा सो जी के का लाइप टैस सिलता है देरी रात को ग्यारा बजे और देखे दोस्तों मैं अकेडमी की लर्नी अप पर भी पढ़ाता हूँ या पर मैंने बहुत सारी मैत की वीडियो प्लोड कि तो पूरी वीडियो को देखेगा अगर आपको कुछ लगे helpful है वीडियो तो प्लीज लाइक भी जरू करिएगा तो रीजिनिंग के सबसे पहले topics की बात कर लेते हैं तो when diagram से आपकी questions पूछे जा रहे हैं mirror और water image दोनों से question आ रहे हैं इमेज वाले बहुत जादा questions पूछे जा रहे हैं जैसे बात करके पता चलता है कि image वाले question बहुत जादा है calendar से भी आपका 1-2 question है statement conclusion से आपके 4-5 question पूछे गए हैं जैसे पता चलता है मैं वो भी आपके साथ में discuss करूँगा कि किस टाइप की questions है फिर counting figure से भी एक question था, analogy से भी एक से दो question था, clock से एक question था, coding, decoding से भी आपके 2-3 question पूछे जा रहे हैं कुछ यह topic है जो important है आपके exam के point of view से जिनका अभी कल का exam और next की 2 shift बची हुई है तो आप इन topic पे थोड़ा जादा focus रखेगा ठीक है देखे एक question मुझे पता चला है, इस लोग का आपका, इस लोगिज्म का, तो इसको कैसे करना है, बहुत ही आसान है, वैसे सभी कर लेंगे आप, some ring are rice, तो some ring are rice है तो इसका मतला आपने ring को एक गोला बना, एक diagram बनाया, when diagram, उसमें हलका से cut लगा के ring वाला बना दिया, तो य यानि कि पूरा अंदर रहेगा, तो all potato are rice ये भी complete होगा आपका, तो यहाँ पर बोला क्या गया है, conclusion में आपका, all rice are potato, तो all rice potato तो नहीं हो सकता है, all rice are potato कब हो सकता था, जब आपका rice जो था, वो completely cover किया जाता potato से, तो all rice are potato इस वाली condition में हो सकता था, तो यह तो गलत हो तो all potato are rice है, तो some भी हो जाएगा, ठीक है, तो यह आपका second वाला right हो जाएगा, तो यह तो बहुत ही simple question था, ठीक है, और जितने भी questions मिलते रहेंगे, मैं आपको telegram में भी share करते रहूंगा, अगर आपने अभी तक telegram join नहीं किया है, तो link तो आपको नीचे description box में मिली जाए ठीक है, next question था, देखिए, 22 March को Monday हो तो 25 में को क्या होगा, तो यहापे बहुत ही simple सा question है, ठीक है, 22 March में, March में आपके कितने extra days है, 9 days हो जाएंगे extra, फिर आपका April में कितने extra days हो जाएंगे, 30 days extra हो जाएंगे, फिर May में आपका कितना 25 में तक है, तो इसका मतलब 25 ही आपके extra days हो जाएंगे, सभी को plus के लिए कितना हो जाएंगे, 64, ठीक है, 64 को divide कर दीजे 7 से, तो जितना भी आपका remaining बचेगा, reminder बचेगा, वो ही आपका add कर दिना है, यहापे बोलागा है कि 22 March को Monday है, तो Monday से 1 next क्या होगा, Monday के बाद Tuesday यह आपका right answer हो जाएगा, ठीक है, तो बहुत सिंपल था यह question, आसा करता हूँ कि आप सभी कर सकते थे, अगर आपने मेरी सारी clock वाली और यह calendar वाली वीडियो देख रखी होगी, तो आप easily इन सभी questions को कर सकते हैं, ठीक है, चलिए, एक आपका question था देखे, 4 बच के 50 मिनट पे कितने डिगरी का angle बनेगा, तो यह बहुत थीटा, तो इसको कैसे करेंगे, 2 से 50 जाएगा 25 टाइम, ठीक है, 25 की 11 में करेंगे 275 हो जाएगा, 30 की 4 में करेंगे 120 और प्लस माइनस थीटा, थीटा हो जाएगा, इधर जाके माइनस होगा, तो 275 में से 120 जाएगा, कितना बचेगा, 155 डिगरी, यही आपका right answer हो जाएग 155 डिगरी का एंगल बन जाएगा, तो आसा करता हूँ कि आपको इस समझ में आ गया होगा, ठीक है, चलिए next बात कर लेते है, math की, math में आपका सबसे पहला एक question था, इस तरीके से, x का 72 परसेंट 90 है, इस तरीके से लिखा थो, x की value क्या है, तो बहुत ही simple question हो जाएगा, द यह दर multiply करके और 72 से divide कर देंगे, ठीक है, बहुत तरीके से तो करेंगे, फिर 3 से इसको cut करेंगे, कितनी बार जाएगा, 24 ताइम और यह जाएगा, 30 ताइम, ठीक है, फिर यहाँ पर आपका 3 से फिर चला जाएगा, 10 ताइम और यह चला जाएगा, 8 तो यह आपका हो जाए 37 और 111 यानि कि आपका 111 और 148 का LCM पूछा गया था, अभी LCM की मैंने बहुत अच्छे अच्छी ट्रीक आपको बता रखी है, अगर इसकी बात की जाए, देखे अगर किसी बच्चे को यह ट्रीक अभी इस टाइम पे समझ में नहीं आती है, क्योंकि थोड़ा सा जादा स कोशन कराने पड़ते हैं, किसी भी एक ट्रीक को अच्छे से समझाने के लिए, अभी इस कोशन में अगर समझ में नहीं आती है, तो आप बिल्कु डारेक्ट वैसे निकाल सकते हैं, LCM को जैसे निकालते हैं सभी वच्चे, तो यहापे आप देखे, 37 और 111 का LCM अगर हम ब निकालेंगे, देखे, यह तो आप 111 का पाड़ा पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, और कोई भी ऐसी संख्या जिसमें इन दोनों को, मतलब यह दोनों को डिवाइड कर सेगे, उस संख्या को, वो LCM बन जाएगा, तो आप 111 कि अगर हम 4 में कर दे, मल्टिपलाई, कितना हो मजना है, तो LCM वाली वीडियो देख लीजेगा, बस आपको सर्च करना है, यूट्यूब पे, LCM Topic Study सर्च कर दीजेगा, आपको वीडियो मिल जाएगी, ठीक है, चलिए, नेक्स चलते है, देखे, एक कोशन था, आपका कुछ इस तरीके से, 122 पलस 312 माइनस 3 डिवाइड by 1116 into 372, तो अगर इस तरीके से आपको दे रखे है कोई संख्या, और उसका मान पूछा है, उसका मान क्या होगा, तो आपको बहुत ही आसानी से इसको कर सकते हैं, देखे, कैसे करना है, 122 पलस 372, और यहाँ पे आपको 3 को डिवाइड करना है, 1116 से, तो इसको माइनस करके डिवाइड कर दीजे, 3 divided by 1116 multiply 372, यहाँ पे 372 से 1116 तीन बार चला जाएगा, और तीन से यह तीन कट जाएगा, तो अभी क्या हुआ, यह सब कुछ कट चुका है, तो यहाँ पे आपका क्या बचेगा, यह बचेगा, इन दोनों को पलस कर लिजे, 493 is the right answer, फिके जो भी यह question मिलेंगे आपको exam में, इनका मतलब level बहुत easy होता है, देखने में hard लगेंगे, बट यह कहीं न कहीं बहुत easy calculation होती है, ठीक है, तो इनको try एक बर जरूर कर लिया करें, बिल्कुल छोड के नहीं आना है, कि एक दम से छोड़ दे देखते कि इसमें कौन time waste करें, फिर next आप present में age का ratio 1 is to 2 है, तो आपको क्या करना है, देखे, 1 की multiply x में करेंगे, तो आपका x ही बन जाएगा, तो यहाँ पर x और 2x, यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ, इनकी age है present में x और 2x, इन दोनों की age में से, अगर मैं 55 minus कर दूँ, क्योंकि 5 वर्स पहले का ratio मुझे पता है, तो यह 1 upon 3 के equal हो जाएगा, भाइ, इसके equal हो जाएगा न, अगर मैं इनकी present age में से 5-5 वर्स माइनस कर दूँ, तो इस age के ratio के equal हो जाएगा, तो बस आपको इतना ही करना है, बाकी तो cross multiply करते ही, खुदी x की value निकलके आ जाएगी, तो यहाँ पर इस तरीके से cross multiply करेंगे, 3 की होगा 10 है, present my ratio क्या था, 2, 1 is to 2 था, तो यहाँ पर आप 1 is to 2 का मतलब है, x और 2x था, ठीक है, तो a की तो आपके x था, तो इसका मतलब a की age कितनी होगी, 10, b की कितनी हो जाएगी, 20, यह कब की है present age जाएगी, तो दोनों में 5-5 पलस कर दीजे, तो 5-5 पलस करेंगे, तो 15 औ 5-25 तो 3 is to 5 का इनका right answer आजाएगा, यानि कि यह हो जाएगा, इनकी age का ratio 5 वर्स बाद, तो आसा करता हूँ कि यह question भी आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है, देखे दोस्तों, आज बहुत ही simple सा question पूछे गया है, chairman of railway board, railway board के chairman कौन है, अस्विल लोहानी, यह आप सभी को होगा, ठीक है, यहाँ पर पूछे गाते है, maximum branch of bank, यानि कि जो इंडिया में का bank है, जिसकी maximum branches है, वो कौन सा है, SBI bank सभी को पता है, कितनी है, 16,333, तो साइद यह तो नहीं पूछे जाएगा, बर टीम मैं बता देता हूँ, 16,333 branch है इसकी, और यहाँ पर second number पे state of bank of brother आता है, तो यह भी आपके पूछे जा सकते है, ठीक है, एक था BIMS Tech Summit 2018 का कहां पे हुआ था, नेपाल में हुआ था, तो यह question भी आपका आज का पूछा गया था, देखे सवच भारत मिशन से आपका कल भी एक question था, आज भी एक question है, कल यहाँ पे पूछा गया था, कि किस date को यह start हुआ था, तो 2 October को राज पूछ लिए गया year, कौन से year को start हुआ था, तो कौन से year में start हुआ था, 2014 में यह start हुआ था, दाई दिन का जोपडा located, यह कहां पे located है, दाई दिन का जोपडा कहां पर है, अज मेर City में, जो की राजिस्थान में है, ठीक है, और यह किसने बनवा दाया था ठीक है भई एक है आपका विस्तारह एयरलाईन पार्टनेसिक बिट्वीन यान्य कि विस्तार thinking के पार्टनेसिप से बनी है वो Tata Sons के और सिंगापूर एयलाईन की पार्टनेसिप से बनी है ठीक है भई आश्या करता कि आपको ये सबकुछ समझ में आ रहा होगा एक था मूर्ती देवी अवार्ड मूर्ती देवी अवार्ड 2017 किसको मिला था जोए गो स्वामी को ये मिला था ठीक है चलिए नेक्स चलते हैं आपके कोशन था पंजी सिटी इस लोकेटिड ओन विच रिवार्ड तो पंजी आपकी कोशन था की अब यह एक्च्वल में कोशन नहीं पता है अगर किसी को पता होगो तो comment box में आप question बताएगा FTII chairman कौन है? अनुपम खेर यह question आपका पूछा गया था CMO आंदर परदेश यहाँ पे पूछा गया है N. चंदर बाबु न्याडू राइट आंसर हो जाएगा ठीक है? यहाँ पे कुछ यह थे आपके science के question कमी मिल पाए है जो भी है यहाँ पे देख लीजे N. A. C. L. पलस H. 2. O. chemical reaction यहाँ पे पूछा गया था कि इन दोनों को मिलाने से क्या chemical reaction आएगा तो N. A. O. H. पलस H. C. L. is the right answer हो जाएगा आपका ठीक है periodic table से लेटी बहुत सारे questions पूछे जा रहे हैं तो periodic table को आप रट लीजे बिल्कुल periodic table से तो आपका एक दो questions जरूर आएगा अगर आप पढ़ ले तो उसका मतलब वो waste नहीं जाएगा आपका उसमें से question बन ही जाएगा sodium carbonate का formula पूछा गया था है आपे किस से measure किया जाता है ठीक है तो आज की वीडियो में था इतने ही अगर आपको वीडियो पसंद आई है और इसी ये question जो भी मैंने बताएगा आपको helpful लगे है तो please वीडियो को like और share करिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ में जो भी आपके doubts है तो आप comment box पर पूछ सकते हैं वीडियो को देखने के लिए बहुत धन्यवाद आपका दिन सुबो